Hi guys, today we are going to learn about when not to use an article. हमने इससे पहले सीखा था कि अ, एन और द का प्रयोग कब होता है, द को द और दी कब बोलते हैं। और आज का वीडियो है आपकी स्किल्स को एनहांस करने के लिए, ताकि आपको ये समझ में आ जाए कि ये कब नहीं यूज़ करने हैं, यानी कि नो Article. बहुत सरल है, लॉजिक समझ जाएंगे तो आराम से आ जाएगा। सबसे पहला है प्लूरल कॉमन नाउन्स के लिए। हमने फर्स्ट लॉजिक जो कहा था कि कुछ स्पेसिफिक है या फिर कोई सिंगुलर नाउन है तब आप अ और एन का इस्तेमाल करते हैं। अगर प्लूरल है तो हम Article इस्तेमाल नहीं करेंगे। इसको हम एक एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। जैसे कि हम कहें कि बच्चों को मिठाई बहुत पसंद है, हम कैसे लिखेंगे? Children are fond of sweets. This is an example. I am also very fond of sweets, but children है वो प्लूरल है। किसका प्लूरल है? इसका सिंगल होता है, सिंगुलर होता है चाइल्ड। तो प्लूरल के लिए आप कोई भी Article का इस्तेमाल नहीं करेंगे। इससे पहले आप ए, An, The नहीं लगाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट रूल ये कहता है कि जो प्रॉपर नाउन्स हैं, जैसे कि, अ, कोई कैपिटल हो गई या फिर we are talking about some person specific, like New Delhi is the capital of India. इस एग्जाम्पल में हम प्रॉपर नाउन की बात कर रहे हैं, कैपिटल एक कॉमन नाउन है, इसीलिए वहां द आ सकता है। यहाँ पर New Delhi is a proper noun, तो इससे पहले अ, An, The नहीं आएगा। हम आगे भी एक रूल है कि अगर हम सिटीज़ के बारे में भी बात करते हैं तब भी नहीं आता है। और कोई proper noun, let's say Tagore, Rabindranath Tagore के बारे में बात कर रहे हैं। Tagore was a great poet. Poet noun है, यहाँ पे हमने उसके बारे में बात करी, बट प्रॉपर नाउन क्या है? टैगोर। तो यहाँ पर आप टैगोर से पहले ए एंड द का इस्तेमाल नहीं करेंगे। अगर आपने यहाँ लिख दिया, मान लीजिए Tagore the great, the great Tagore, तब द आएगा, क्योंकि वहां पे आप ग्रेट का इस्तेमाल एज एन एडजेक्टिव कर रहे हैं प्रॉपर नाउन के सामने। यहाँ पर ये जो प्रॉपर नाउन है उससे पहले नहीं आता है, एडजेक्टिव से पहले आ सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर भी ए एंड द जो है वो नहीं इस्तेमाल होगा।
ये जो रूल है तीसरा, मज़ेदार भी है और कंफ्यूजिंग हो जाता है कभी-कभी, बट वही हमारा चैनल है कि हम कंफ्यूजन्स को क्लियर कर देंगे। अगर आप कोई भी लैंग्वेज के बारे में बात कर रहे हैं, Hindi is my mother tongue, the Hindi is my mother tongue नहीं बोला जाएगा, राइट। अगर आप कोई भी गेम्स के बारे में बात कर रहे हैं, football is also known as soccer, right, the football नहीं बोला जाता है। फिर हमने बात करी, आप कोई मार्केट के बारे में बात कर रहे हैं, I am going to the market चलेगा, लेकिन आप किसी मार्केट का नाम ले रहे हैं, I am going to the Sarojini Nagar, shopping के लिए जाती हैं लड़कियां, बट द सरोजनी नगर नहीं बोला जाएगा, राइट। ऐसे ही सिटीज़ के नेम हैं, लंदन, पेरिस, या इंडिया की सिटीज़ ले लीजिए, मुंबई, चेन्नई, किसी भी वो मतलब किसी भी कंट्री की कोई भी सिटी हो उसके आगे द का इस्तेमाल नहीं किया जाता है, ठीक है। लेकिन लैंग्वेज में कई बार जो लैंग्वेज है वही जो वर्ड है वो किसी कम्युनिटी को भी रेफर करता है। फ़र्ज़ करिए हम बात कर रहे हैं फ्रेंच के बारे में। सो फ्रेंच जो है वो एक लैंग्वेज भी है और फ्रांस के लोगों को फ्रेंच भी बोला जाता है। इसी तरह जर्मन एक लैंग्वेज भी है और जर्मनी के लोगों को जर्मन बोला जाता है, राइट। इंडिया में लैंग्वेज हिंदी है, अगर इंडियन एक लैंग्वेज होती और हम लोग भी इंडियन हैं, राइट, तो अगर आप कम्युनिटी के बारे में बात कर रहे हैं अपने सेंटेंस में, the French are very jolly people, वहाँ पर आप द यूज़ कर सकते हैं क्योंकि आप एक कम्युनिटी को रेफर कर रहे हैं। लेकिन अगर आपने उसी को एज ए लैंग्वेज बोला, French is a tough language to learn, तो the French is a tough language आप नहीं बोलेंगे, आप बोलेंगे French is a tough language to learn. ये मेरा एग्जाम्पल है, मैंने कोशिश करी थी सीखने की, हमसे ना हो पाएगा। फिर है हमारा abstract nouns and uncountable nouns. Abstract nouns क्या होते हैं? जैसे कि हमने बोल दिया डेथ या beauty, for example beauty is short lived, तो यहाँ पे आप the beauty is short lived नहीं बोलेंगे। Hence the rule abstract noun. Uncountable noun, कुछ एक ऐसे जो काउंट नहीं कर सकते, जैसे कि मम्मा हमेशा अपने बच्चों को बोलती है sugar is bad for your teeth, right, the sugar, a sugar नहीं बोलेंगी बिकॉज अनकाउंटेबल है। एंड हम लोग कभी भी बातचीत में ये तो नहीं बोलेंगे one K G sugar is bad for your teeth, right. तो शुगर क्योंकि अनकाउंटेबल नाउन है तो वहाँ पर भी आप किसी Article का इस्तेमाल नहीं करेंगे। और भी कुछ ऐसे हैं जहाँ पे Article का इस्तेमाल नहीं होता है। इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूँ, प्लीज़ रिमेंबर कि हमने एक थंब रूल किया था कि द का इस्तेमाल, Articles का इस्तेमाल तब होता है अगर हम कुछ स्पेसिफिक के बारे में बात करते हैं।
जब हमने पहला रूल जो अपना पढ़ा है कि प्लूरल नाउन में, जैसे कि children are fond of sweets, लेकिन अगर आप घर पर आते हैं, फ़र्ज़ करिए आप मॉम हैं, डैड हैं, और आप घर में घुसते ही बोलते हैं वेयर आर द चिल्ड्रन, वहाँ पर आप द का इस्तेमाल करेंगे क्योंकि आप स्पेसिफिकली अपने बच्चों के बारे में पूछ रहे हैं। प्लीज़ मेक श्योर कि ये चीज़ आप अपने माइंड में ज़रूर डाल लें। प्लूरल नाउन्स में नहीं इस्तेमाल होता है, लेकिन अगर आप स्पेसिफिकली किसी के बारे में पूछते हैं सिर्फ तब इस्तेमाल होता है, जनरल सेंस में नहीं होता है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। कोई भी मटेरियल के बारे में बात करते हैं तब आप द, अ, एन नहीं इस्तेमाल करेंगे। फॉर एग्जाम्पल आपने कहा I drink milk every day, I drink the milk every day, सुनने में कितना अटपटा लग रहा है। बस ये एक आदत फॉर्म कर लो कि बोल के थोड़ा सा समझ लो कि क्या ये सही बैठ रहा है, नहीं बैठेगा, 99% आप वैसे ही समझ जाओगे। ठीक है, जैसे कि हमने बात करी कि मान लीजिए ये टेबल है, है ना, हम बोल देते हैं the table is made of wood. Wood क्या है? मटेरियल है। टेबल क्या है? नाउन है। तो यहाँ पे हमने स्पेसिफिक टेबल की बात करी कि the table is made of wood, material के आगे द नहीं आएगा, जनरल सेंस है जो अभी मैंने आपको लॉजिक बताया। लेकिन अगर हम स्पेसिफिक कर देंगे, प्रॉपर कर देंगे कि चिनार की लकड़ी का बना हुआ है, उस केस में आप द का इस्तेमाल करेंगे क्योंकि वो स्पेसिफिक है, पर्टिकुलर है, यहाँ पर वो एब्स्ट्रैक्ट मटेरियल है। ठीक है, नेक्स्ट जो रूल है वो ये है कि जब भी हम मील्स के बारे में बात कर रहे हैं, मील्स बोले तो breakfast, lunch, dinner, snacks, right, हम उसके बारे में बात कर रहे हैं। तो ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर के बारे में अगर हम जनरल सेंस में बातचीत कर रहे हैं तो हम कोई भी Article का इस्तेमाल नहीं करेंगे। For example, breakfast is the most important meal of the day, right? So breakfast is the most important में लिख ही देती हूँ मैं, ब्रेकफास्ट इज द मोस्ट, याद है ना सुपरलेटिव डिग्री है तो द आएगा, the most important meal of the day. तो यहाँ पर आप breakfast which is one of the three meals, आप द एंड कुछ भी इस्तेमाल नहीं करेंगे जनरल सेंस में। अब अगर आपने मील से पहले किसी एडजेक्टिव का इस्तेमाल किया है, एडजेक्टिव जो उसके बारे में हमें कुछ बता रहा है, जैसे कि I had a late lunch today, so I had a आ जाएगा क्योंकि आपने लंच से पहले लेट लिखा है।
I had a late lunch. तो अब देखो लंच से पहले यहाँ पर भी हमने कोई Article नहीं इस्तेमाल किया है, उससे पहले जो हमने एडजेक्टिव यूज़ किया उसके आगे हमने Article इस्तेमाल किया है, राइट। और अगर आप किसी भी मील के बारे में कुछ स्पेसिफिक बता रहे हैं, for example the dinner at the Taj hotel was really amazing, the dinner at Gupta's party was very yum. तो आपने स्पेसिफिक कर दिया कि आप कहाँ पर जो डिनर था उसके बारे में बात करें, उस केस में आप THE इस्तेमाल करेंगे। सो, यहाँ पर अ और THE जो है वो एडजेक्टिव या स्पेसिफिक है तब इस्तेमाल हो रहा है। जनरल सेंस में I love to have breakfast at eight A M, I make sure that I take my lunch before one P M, तो इन केसेस में आप कोई भी Article नहीं यूज़ करेंगे। I hope it is clear. Clear नहीं है तो प्लीज़ कमेंट्स में लिखिएगा, I will get back to you. एक रूल ये है कि अगर हम कॉमन नाउन्स को पेयर में यूज़ करते हैं तो THE का इस्तेमाल नहीं होता। यहाँ पे आप बाकी सारा जो रूल्स हैं, कोई वर्ड है, आप ऑल है, सम है, सेम है, बोथ है, होल है, उसको भूल जाइए। अगर पेयर में आपने कॉमन नाउन को यूज़ किया है तो आप Article इस्तेमाल नहीं करेंगे। मान लीजिए common noun, I am married, so let's say both husband and wife are teachers. दोनों हस्बैंड और वाइफ दोनों टीचर्स हैं। ये जो है ये husband and wife common noun है, लेकिन हमने इनको यूज़ किया है पेयर में, तो यहाँ पर इनसे पहले कोई भी THE, A, An नहीं आएगा। बोथ के बाद THE आता है अगर आप कॉमन नाउन की बात कर रहे होते हैं तब, लेकिन पेयर में नहीं होता, राइट। पेयर का मतलब है एक के साथ दूसरा जुड़ा हुआ है। पेयर का मतलब टू नहीं होता, कॉम्बिनेशन होता है। इस चीज़ को आपने ध्यान में रखना है। तो ये हमारे कुछ रूल्स हैं जहाँ पे ये स्पेसिफिक हो जाता है कि हमें कब Articles का इस्तेमाल नहीं करना है। तो आपने इन रूल्स को ध्यान में रखना है। बहुत कम है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है। So please make sure that you make a note of it. मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि एग्जाम्पल्स के साथ आपको समझाऊँ। स्टिल अगर आपको लगता है कि आपके पास कोई सजेशंस हैं कि मैं इस चैनल को और अच्छा बनाऊं, वीडियोस को और इन्फॉर्मेटिव बना सकती हूँ आपके लिए, please share your ideas with me. I will definitely incorporate them. Keep watching my videos, like, share and comment. Thank you.